नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रवि और आप देख रहे हैं the Indian fever channel. आज का वीडियो इंपॉर्टेंट है जो लोग बैंक से जुड़े हुए हैं, यानी कि आप लोगों के डिपॉजिट पे, चाहे वो fixed deposit या फिर रिकरिंग डिपॉजिट या फिर जिस भी तरह से आप लोग इंटरेस्ट ऑन कर रहे हैं, उस पर किस तरह के टैक्सेस लगते हैं, टैक्स बेनिफिट मिलता है कि नहीं मिलता है, आज हम लोग इस वीडियो में बात करने वाले हैं। सबसे पहले दोस्तों अगर हम लोग बात करते हैं तो आप लोग को जो भी टैक्सेस देने पड़ते हैं, जो भी इंटरेस्ट रेट्स पे होते हैं, वो होते हैं TDS के फॉर्म में। और TDS के फॉर्म में आप लोगों के दो तरीके के टैक्सेस बनते हैं। अगर आप लोगों के पास पैन कार्ड है तो आप लोगों को 10 परसेंट का टैक्स देना पड़ेगा, यानी कि TDS के रूप में। अगर आपके पास पैन कार्ड नहीं है तो आपको 20 परसेंट के टैक्सेस देने पड़ेंगे। अब ये काम कैसे करता है, जैसे कि अगर आप लोगों ने fixed deposit से, रिकरिंग डिपॉजिट से या फिर इंटरेस्ट से जो आप लोगों के saving account पे मिल रहा है और वो चालीस हज़ार या फिर उससे कम है, तो आप लोगों को एक रुपए के भी TDS नहीं देने और जो भी इंटरेस्ट अर्निंग होगी वो आप लोगों के सालाना इनकम में जाकर के काउंट होगी और जो भी टैक्स स्लैब्स होंगे उनके अकॉर्डिंग आप लोगों को इंटरेस्ट रेट्स सॉरी टैक्सेस भरने पड़ेंगे। वहीं पे अगर आप लोग की इंटरेस्ट अर्निंग फोर्टी थाउजेंड के ऊपर जाती है और अगर आप लोग सीनियर सिटीजन नहीं है, यानी कि साठ साल के ऊपर नहीं है, तो आप लोगों को जो टैक्स लायबिलिटी होगी वो दस परसेंट की होगी विदाउट पैन कार्ड, यानी कि आपने अपने बैंक को पैन कार्ड दिया हुआ है तो आप लोगों को दस परसेंट की वहां पे TDS कटेगी। अगर आप लोगों ने पैन कार्ड नहीं दिया है तो वही TDS ट्वेंटी परसेंट पे चली जाएगी। अगर आप लोग सीनियर सिटीजन हैं, यानी कि अगर आप लोगों की उम्र साठ साल या फिर उससे ज़्यादा है, तो यही जो टैक्स लायबिलिटी है एटी टी टी बी के अंतर्गत पचास हजार रुपये तक की चली जाती है। अगर आप लोगों की सालाना इनकम इंटरेस्ट से, ठीक है, चाहे आप लोगों के डिपॉजिट से हो जो कि रिकरिंग और fixed deposit हो, या फिर आप लोगों के saving account से इंटरेस्ट अर्निंग हो, तो उस पर आप लोगों को टेन और ट्वेंटी परसेंट का, जिस तरह मैंने आप लोगों को जनरल डिपॉजिट्स पे बताया, तो ये हैं चीज़ें। बाकी अगर हम लोग बात करते हैं जो आप लोगों को टैक्स छूट मिलती हैं, जो भी आप लोग डिपॉजिट में इन्वेस्टमेंट करते हैं, तो अगर आप लोग पाँच साल की FDs कराते हैं, RDs कराते हैं, तो वहां पे आप लोगों को टैक्स छूट मिल जाती है अंडर एटीसी अप टू 1.5 लाख। और कई सारे बैंक्स आप लोग को तीन साल में भी देते हैं, तो मोस्ट ऑफ द बैंक जो देते हैं वो पाँच साल तक में ही देते हैं। और दूसरा क्वेश्चन आता है दोस्तों इसी में कि जो आप लोग अपने वाइफ के लिए, अपने बच्चों के लिए, अपने पेरेंट्स के लिए इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, तो उसमें आप लोगों को टैक्स छूट मिलती है कि नहीं? तो नहीं दोस्तों, आप लोगों को उसमें किसी भी तरह की टैक्स छूट नहीं मिलती, किसी भी तरह के टैक्स रिबेट्स नहीं मिलते हैं। लेकिन सामने वाला आपका वो क्लेम कर सकता है। अगर वो आपने पाँच साल के लिए इन्वेस्टमेंट करा है उनके लिए किसी टैक्स बेनिफिट्स वाले ऑप्शंस में, तो वो क्लेम कर सकता है, लेकिन आप लोग क्लेम नहीं कर सकते हैं। तो I hope दोस्तों आप लोगों को ये सारी जानकारी मिल चुकी कि डिपॉजिट्स पे किस तरह के टैक्सेस लगते हैं, इंटरेस्ट पे किस तरह के टैक्सेस लगते हैं, किस तरह से टैक्स बेनिफिट मिलता है। तो अगर आप लोगों को इस वीडियो से कुछ ज्ञान मिला हो तो लाइक कर दीजिएगा, दूसरों के साथ शेयर करके उनकी भी मदद कीजिए इस चीज को समझने के लिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक करेंगे तो आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आ सकेंगे। हम लोग नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए आप लोगों का दिन शुभ हो। जय हिंद।